Dear Students, आज हम कक्षा 10 की भुक इंग्लिस रीडर के सक्षन प्रोज के चैप्टर नमबर एक दा इंचेन्टेट पूल का हिंदी में अनुवात करंगे. इस चैप्टर के राइटर स्री राजगोपाला चारी हैं. दा इंचेन्टेट पूल का अर्थ जादुई तलाब है. यह चैप्टर महाभारत का एक अंस है, जिसमें कि युदिष्टर और यक्स जो मृत्यू के देपता हैं, उनके बीच की संबाद को दिखला गया है. और युदिष्टर उनसे क्या संबाद करते हैं, आई इस अध्या में हम देखते हैं. युदिष्टर बेटेट फोर हीज विरोदर्स इन अंग्जाइटी एंड थरस्ट. बेटेट प्रतिक्षा करते हैं, अंग्जाइटी चिंता अथरस्ट मीज प्यास. युदिष्टर अपने भाईयों का चिंता में और प्यास से लगते हुए प्रतिक्षा करते हैं. Can they have been subjected to a curse? क्या वे किसी साप के द्वारा प्रतिक्षा हो गए? Are they still wondering about in the forest? और क्या भी अब तक जंगल में घूम रहे हैं, क्या भी अब तक जंगल में घूम रहे हैं, in search of water, पानी की खोज में? क्या भी किसी के स्राप का सिकार हो गए? या फिर भी जंगल में अब तक पानी की तलास में घूम रहे हैं? Can they have fainted or died of thirst? वे सोच रहे हैं, पर दिक्षा करते हुए, कि Can they have fainted? क्या भी मोर्शित हो सकते हैं? और died या फिर मढ़ सकते हैं? of thirst, प्यास से. क्या भी प्यास से मोर्शित हो सकते हैं? या फिर उनकी मिर्ति हो सकती हैं? अनेविल टू वियर दीज थोट्स, थोट्स मींस विचार, अनेविल मींस ऐसमर्थ, वियर मींस सहन करने से. इन विचारों को सहन करने में अपने आपको ऐसमर्थ पाकर, एन ड्राइवन बाई एन ओवर पावरिंग थरस्ट, और बहुत तेज लगने वाली प्यास के कारण ओवर पावरिंग बहुत तेज, बहुत तेज लगने वाली प्यास के करण, he gave up betting, गेब अप भी छोड़ दिया, बेटिंग मिस प्रतिक्षा करना, उन्होंने प्रतिक्षा करना बंद कर दिया, and started out to look for his brothers, and started out और श्रू हुए, अपने भाईयों को धूनने के लिए चल पड and the pool hoping that he might find them, और ये आस करते हुए बे तालाब की तरफ हुए कि वहवा ही हो सकते हैं, उधिश्टरा proceeded in the direction his brothers, proceeded आगे बढ़े, directions means दिशा में, उधिश्टर उसी दिशा में आगे बढ़े, जिस दिशा में उनके भाई बढ़े थे, and keep on walking through tracks full of wild weir and spotted deer and big forest words till he came upon a beautiful green meadow, had taken and keeped over walking, और वह चलते रहे, थिरो मैं से, tracks miss रास्ता, उसी रास्ते पर, जो कि भरा हुआ था, जंगली भालवों से, spotted deer और वहां पर हिरन थे, and big forest birds, और वहां पर बड़े जंगल के पक्षी थे, he came upon a beautiful green meadow, और वह एक सुन्दर हरे घास के मैदान के पास आए, around a pool of clean water, जो कि घास का मैदान उस साफ पानी के चारो तरफ था, उन्हें देखते हैं, उसी दिसा में आगे बढ़े, जिस दिसा में उनके भाई आये थे, और वहां उसी रास्ते पर चलते गए, जिस रास्ते में की भालू थे, और हीरन थे, और जंगली पक्षी थे, और वहें एक सुन्दर घास के मैदान के पास आये, जो कि घास का मैदान एक पूल के, एक साफ पानी के तालाब के चारो तरफ फैला हुआ था, किन्तु जब उन्होंने अपने भाईयों को वहां एक फिलेग पॉस्ट ये इस्तंब की तरह गिरह हुए पाया, और अपने दुख को सहन करने में एसमर्थ हो गए, अपने दुख को सहने में एसमर्थ हो गए, उन्होंने जोरो से बहर जोरो से रोने लगी, जोरो की आवाज में बहर रोने लगी, वोईस मिस आवाज विप्ट मिस रोए, जोरो की आवाज से बहर रोना सुरू कर दिया, He touched the face of Bheem and Arjun Touched में छुआ, फेस में छेहरा उन्होंने Bheem और Arjun का छेहरा छुआ As they lay so still and silent and mourned As they lay still and silent Bheem जो है, बहुत ही सांत और मोर्शित पड़े हुए थे But this to be the end of all our words वो स्वयम से परसन पूछ रहे हैं कि बाज this to be end, क्या यही अंध होना था? हमारी सारी पृतियाग्याओं का क्या यही अंध होना था? Was means पृतियाओं and means अंध क्या हमारी सारी पृतियाओं का यही अंध होना था? Just when our exile is about to end, ठीक तभी जब हमारा बनबास समाप्त होने वाला है तभ हमारा यही अंध होना था? You have been taken away तुम को ले लिया गया है या तुमको मिर्तिव दे दी गई है या तुम तुमारी मिर्तिव हो चुकी है Even the gods have forsaken me in my fortunes यहां तक कि इस वर भी मेरे इस दुरुभाग से यहां तक कि देवताओनाई भी मुझे मेरे दुरुभाग पर बे सहरा छोड़ दिया है Miss Fortune दुरुभाग for second means बे सहरा छोड़ दिया है As he looked at their mighty limbs जैसे ही उन्होंने उनके सक्तिसाली अंग देखे Mighty सक्तिसाली limbs अंग जैसे ही उन्होंने उनके सक्तिसाली अंग देखे Now so helpless अब बे कितने ऐसा हाई थे He sadly wondered उन्हें दुख के साथ आशार्य भी हुआ Who could have been powerful इतना सक्तिसाली कौन हो सक्ता है Who could have been powerful Enough Enough to kill them इतना पर्याप्त सक्तिसाली कौन हो सक्ता है जो उनको जिसने उनको मार दिया Then he too descended into pool तब बहवी पानी में तलाम में और यह तब बहवी तलाम में उत्रे drawn to the water by an overpowering thrust अपनी बहुत तीवर लगने वाली प्यास को प्यास के करणा बहवी पानी में उत्रे तलाम में उत्रे At once ना voice without form वारंड At once तुरंत voice अवाज बिदावड बिना और वारंड में शेता बनी दी तुरंत बिना बिना सरीर वाली अवाज ने उन्हें चेतावनी दी Your brothers died तुमारे भाई मरे Because they did not heed my words Heads means दिहान देना Words means सब्द या बात क्योंकि उन्होंने मेरे बात पर ध्यान नहीं दिया They tried to drink water without answering my questions They tried to drink butter without answering my questions उन्होंने मेरे परस्णों का उत्तर दिये विना पानी पीने की कोसिस की Do not follow them उनकी तरहां मत करो जैसा उन्होंने किया है बिना मेरे परस्णों का उत्तर दिये विना पानी पीलिया है तो आप भी यह ऐसा मत करो उनकी तरहां मत करो answer my question first पहले मेरे प्रिस्णों का उत्तर दो and then you can quench your thrust quench means बुझाना thrust means प्यास है और तब तुम अपनी प्यास बुझा सकते हो this pool belongs to me belongs means सम्बंदित ये pool मेरा है ये तलाब मेरा है it did not take उधिष्टरा a moment to understand it did not take उधिष्टरा a moment moment means छण बहुत थोड़ा समय ये इधिष्टर को ये समझने में एक छण भी नहीं लगा क्या समझने में that these could be known other than the words of yaks and guessed what had happened to his brothers these could be known ये कोई नहीं हो सकता ये और किसी के सब्द नहीं हो सकते सिवाय यक्ष के उन्हें सोचने बहुत कम समय लगा कि ये यक्ष के सिवाय और किसी के सब्द हो ही नहीं सकते and guessed what had happened to his brother और उन्होंने अनुमान लगा लिया कि उनके भाईयों के साथ क्या हुआ होगा इट टुक हिम नो टाइम तो सी ए पॉसिवल बे आफ ब्रिंगिंग देम बेक टू लाइफ इट टुक हिम नो टाइम तो सी ए पॉसिवल बे उन्हें बिना समय गमाय सम्भव लगा एक रास्ता ये रास्ता अपने भाईयों को बापस जीवन में लाने का उन्हें ये देखने में थोड़ा सा समय नहीं लगा कि सम्भव है इसी रास्ते से उनका जीवन बापस आ सके उनके भाईयों का उन्होंने उस बिना सरीर वाली आवास से कहा पिलीज आस्क योर कुश्चन्स किरफिय अपने प्रसनों को पूछिए पिलीज आस्क योर कुश्चन्स किरफिय अपने प्रसनों को पूछिए दा वोईस पूट कुश्चन्स रैपिडली वन आफ्टर एनोदर आवाज ने सीघ्रता से एक के बाद दूसरे प्रसन पूछे आवाज ने जल्दी जल्दी अपने सारे प्रसन पूछे वाट रैस्क्यूज मैन इन डेंजर रैस्क्यूज मिस बचाता है और डेंजर मिस खत्रा अव ये प्रसन पूछे रहे है बोडिलेस जो वोईस है के वाट रैस्क्यूज मैन इन डेंजर रैस्क्यूज मिस बचाता है डेंजर मिस खत्रा आदमी को खत्रे में क्या बचाता है दिश्टर उतर देते हैं करेज करेज में साहस आदमी को खत्रे से बचाता है By the study of which science does man become wise किस science के पढ़ने से किस बिज्ञान के अध्यन करने से मानब बुद्धिमान बन जाता है उतर देते हैं दिश्टर Does man become wise not by studying any सास्थर किसी भी सास्थर के अध्यन करने से आदमी बुद्धिमान नहीं बनता है It is by association with the great in wisdom that he gets wisdom It is by association Association means साथ रहने से संगती करने से ये महान बुद्धिमानी में महान ब्यक्तियों के साथ रहने से आदमी बुद्धिमान बन जाता है ये यक्स आस्कड यक्स ने पूछा What is swifter than the wind What is swifter than the wind Swifter means तेज, wind means हवा ये बायू हवा से भी तेज क्या है Mind Mind means मस्तिस्क दिश्ट रुत्त देते हैं कि मस्तिक्स हवा से भी तेज है Heart is more faded than a dried straw Dried means सूखे हुए Straw means तिनके ये कह रहा है यक्स कि सूखे हुए तिनके से भी अधिक मुर्जाया हुआ क्या है Faded means मुर्जाया हुआ ये सारो stricken heart दुख में तूटा हुआ हिर्दे उत्तर देते हैं कि एक दुख में तूटा हुआ हिर्दे एक सूखे हुए तिनके से भी अधिक मुर्जाया हुआ What is friends ए ट्रेवलर Be friends मित्र होता है ट्रेवलर means यात्री यात्री का मित्र कौन होता है या यात्री का मित्र क्या होता है and learning उत्तर देते हैं उत्तर के learning यात्री का मित्र होता है या फिर learning means ज्यान आदमी का मित्र होता है जानकारी Who is the friend one who stays at home stage means ठहरता है home means घर उस जख्ती का मित्र कौन होता है जो अपने घर पर होता है the wife उत्तर देते हैं उत्तर कि the wife पत्नी उस ब्रक्ती का मित्र होती है जो घर पर रुका हुआ होता है Who accompanies a man in death accompanies means साथ जाता है death मिर्तिव मिर्तिव मैं ब्रक्ती के साथ कौन जाता है उत्तर देते हैं जो धिस्टर धर्म that alone accompanies the soul in its solitary journey after death अकेला धर्मी होता है जो मिर्तिव के बाद आदमी की अकेली यात्रा में साथ जाता है सुनसान यात्रा में साथ जाता है जिस्टर कहते हैं कि धर्मी होता है केवल जो मिर्तिव के बाद आदमी की यात्रा में साथ जाता है आत्मा के साथ जाता सोल मिस आत्मा which is the biggest visual visual मिस पात्र और biggest मिस सबसे बड़ा सबसे बड़ा पात्र कोन सा है पात्र बड़ा बड़तन को पात्र कहते है the earth प्रत्वी which contents all within itself प्रत्वी होती है सबसे बड़ा पात्र जो की अपने अंदर सबको समाय हुए होती है सबको रखे हुए होती है Is the greatest measure सबसे बड़ा पात्र होती है What is happiness? Happiness means खुसिया खुसिया खुसी क्या है? इसका अंसर है जो देते हैं युदिश्टर Happiness is the result of good conduct Conduct means आश्रण खुसिया या खुसी अच्छे अच्छे आश्रण का परिलाम है यदि हम अच्छा करेंगे आश्रण तो हम खुस रहेंगे यह कह रहे है What is that? वे क्या है? By giving up which man becomes loved by all वे क्या है? By giving up जिसको छोड़ देने से आदमी सबका प्यारा बन जाता है बैसी क्या चीज है? अगर जिसको छोड़ दे आदमी तो वे सबका प्यारा बन जाता है Pride उत्तर देते हैं जिस्टर कि वो क्या है? Pride है Pride means एहंकार गर्ब घमंड For If man gives up being proud यदि आदमी गर्ब करना छोड़ दे घमंड करना छोड़ दे He will be loved by all बह सबका प्यारा बन जाएगा What is the loss? Which yields joy? And not sorrow? एक स्परसन पर फिर पूछते हैं What is the loss? Which yields joy? किस चीज के खोने से आनन्द मिलता है? दुख नहीं ऐसी कौनसी चीज है? यदि हम उससे खोदें तो हमें क्या मिलेगा? आनन्द मिलेगा दुख नहीं मिलेगा अन्नत होता है क्या? कि जो भी चीज खोती है हमें क्या होता? being angry यदि हम नाराज बना छोड़ देते हैं We will no longer be subjected to sorrow We will no longer be subjected to sorrow हम कभी भी दुख का कारण नहीं होंगे हम कभी भी दुख नहीं मिलेगा हम कभी भी दुखी नहीं होंगे 7. What is that? वे क्या है? By giving up which man becomes rich वे क्या है? जिसको छोड़ देने से आदमी धनी बन जाता है Giving up छोड़ देने से becomes miss बन जाता है रिच मिस धनी ऐसी क्या चीज है? जिसको छोड़ देने से व्यक्ति धनी बन जाता है Desire उत्तर देते हैं युदिश्टर यक्षकों की Desire छोड़ देने से Desire मिस इच्छा इच्छा स्यमित होती हैं और कभी पूरी भी नहीं होती है तो यदि आदमी इच्छा छोड़ दे तो क्या बन जाता है? वे धनी बन जाता If man gives up being greedy He will become wealthy यदि आदमी लालज करना छोड़ दे He will become wealthy वे है धनबान बन जाएगा अगला question पोचते हैं अक्स What makes 1A real Brahman किस चीज से ब्यक्ती एक बास्तविक ब्राह्मण बन जाता? क्या चीज एक ऐसी है जिससे की ब्यक्ती बास्तविक ब्राह्मण बन जाता है Is it worth क्या जनम से good conduct क्या अच्छे आजलन से or learning या फिर ग्यान से ये पुर्सन पोच रहे हैं कि क्या चीज एसी है जिससे की ब्यक्ती ब्राह्मण बन जाता है इनमें क्या जनम होता है उससे ब्राह्मण होता ब्यक्ती या फिर अच्छे आजलन से ब्राह्मण होता है या फिर ग्यान से ब्राह्मण होता है आंसर उत्तर देजिए डिसाइसेवली निश्चे के साथ निश्चे के साथ उत्तर दीजिए ये प्रसंता यक्सका अब इसका आंसर देते हैं जिस्टर बर्थ एंड लर्निंगš डू नॉट्ट मेक वन अ ब्राह्मण बर्थ एंड लर्निंग जनम से और ग्यान से या जनम और ग्यान एक ब्रक्ती को ब्राह्मण नहीं बनाता अच्छा आच्छलन यहांसा करता है अकेला अच्छा आजण ही भक्ती को ब्रहमण बनाता है However फिर भी लरंड ये पर्षन मेबी However लरंड ये पर्षन मेबी ये ज्यानी भक्ती हो सकता है ये ज्यानी भक्ती ब्रहमण बन सकता है He will not be a Brahman, बहभी, Brahman नहीं मन सकता, without giving up bad habits, बिना बुरी आदतों को त्यागे हुए ये ज्ञानी बक्ती भी Brahman नहीं मन सकता Even though he may be learned in the four ways, यहां तक की यदी बे, चार बेदों का ग्याता ही क्यों ना हो, यदी ब्यक्ती में बुरी आदते हैं, तो बे बिरामल नहीं हो सकता, चाहें वो चार बेद ही क्यों ना जानता हो, चार बेद, रिवेद, ये जुर बेद, साम बेद, ये होती चार बेद, पढ़े होता है, एक बुरे ब्याभार का व्यक्ती सबसे निवन बर्ग में आता है, अर्थादी ब्रहमण नहीं सुथता, इसे हम दुबरा देखने के बाद, वहाट में एक सो और ये रियल ब्रहमण, एक बात्वी ब्रहमण कैसे बनता है, क्या जन्म से, क्या अच्छी आजनान से, क्या ज्यान से, निश्चे रूप से उत्तर दीजिए, निश्चे के साथ उत्तर दीजिए, तो ये कह रहे हैं, क्ये जन्म से और ज्यान से आदमी ब्रहमण नहीं बनता, केवल अच्छे आजनान से ही आदमी ब्रहमण बनता, फिर भी एक ज्यानी ब्यक्ती हो सकता है, हो सकत विर्हमल ग्यानी आकति हो सकता है यहां तक कि यदि बेचारो चारो वेदों का क्यों ग्याता क्यों नहीं लेकिन उसका बैभार अच्छा नहीं बन सकता वे लुवर क्लास में आएगा what is the greatest wonder in the world greatest means सबसे महान और wonder means आचार्रे wonder means आचार्रे संसार में world means संसार संसार में सबसे महान तम आचार्रे क्या है everyday man see everyday man see creatures depart two yums kingdom प्रती एक दिन मनुस्य प्रती एक दिन मानव प्राणियों को यम के राजिये में जाता हुआ देखता है यर्थात प्रती एक दिन मनुस्य डग्तियों को ये प्राणियों को मिर्तियू में जाता हुआ देखता है and yet those who remain और तब भी जो यहां पर रहते हैं वांट टू लिव फोर इवर यहां सदेव किरिये ही रहना चाहते हैं दिस ट्रूली इस दा गरेटेस्ट वंडर यहे वास्तम में सबसे वड़ा आश्चार रहे है थस इस प्रकार दा यक्स पुट मैनी कुश्चन्स यक्स ने बहस्तारी पसंद पूछे एंड युदिष्टरा आंसरड दे माल और युदिष्टर ने उन सबका उत्तर दिया इन दा एंड दा यक्स आस्कड अन्त में यक्स ने पूछा ओ किंग ही राजन वन ओफ योर डेड ब्रोदर्स केन नाओ भी रिवाइबड रिवाइबड मिस पुनट जीवित होना हे राजन तुमारे भाईयों में से एक भाई पुनट जीवित हो सकता है तुम किसको पुनह जीवन देलाना चाहते हो इत टुक युदिष्टरा ए मोमेंट तू थिंग ये सोचने में उदिष्टर को एक छंड लगा मोमेंट मिस बहुत थोड़ा समय उदिष्टर को ये सोचने में एक छंड लगा एंड देन ही बिष्टर और तब उन्होंने इच्छा की तब उन्होंने इच्छा की देट दा किलाउड कॉम्पलेक्शन्ड मेग बरन वाला अर्थात सामली रंका लोट्स आइड कमल नेन वाला लोट्स मिस कमल आइड मिस आगे हैं कमल नेन वाला ब्रोड चेस्टेड चोणी शाती वाला अर्थात बल साली एंड लोंग आर्मड और लंबी भुजाओं वाला नकुल लाइंग लाइक एफ आलन एवनी ट्री माइट एराईज अब ये कह रहे हैं कि उन्होंने अच्छा की कि मेग बरन वाला कमल के जैसी आँखो वाला चोणी छाती वाला लंबी भुजाओं वाला नकुल जीवित हो जाना चाहिए जो की आवनुस के प्यड की तरह पढ़ा हुआ है इवनी मिस आवनुस के प्यड की तरह पढ़ा हुआ है उसको जीवित हो जाना चाहिए दा यक्ष बाज पिलीजड एट दिस इस वात पर या इस उत्तर से यक्ष बहुत खुस हुए एंड आस्क्ड युधिस्टर और युधिस्टर से पूछा भाई डिड यू चूज नकुल इन प्रेफरेंस टू भीम भाई डिड यू चूज नकुल तुमने नकुल को क्यों चुना तुमने नकुल को क्यों चुना इन रेफरेंस टू भीम भीम की अप्यक्ष तुमने भी भीम को अधिक महत्व देने की बजाए नकुल को क्यों चुना प्रिफिरेंस मीस अधिक महत्व देना तुमने भीम की अप्यक्षा नकुल को क्यों अधिक महत्व दिया हुँ है जडा स्ट्रेंग्ट ओफ 16 थाउजेंड एलिफेंट जिसमें की 16,000 हातियों की सकती है यक्ष पूछते हैं भीम दिश्टर से कि तुमने उस भीम को क्यों नहीं चुना जिसमें की 16,000 हातियों सकती है और तुमने नकुल को क्यों चुना I have heard मैंने सुना है that भीम इज मोस्ट डियर टू यू मैंने ये सुना है कि भीम तुम्हारे लिए सबसे अधिक पिरिये है तुम्हारे लिए भीम सबसे अधिक पिरिये है And why not Arjun? और तुमने Arjun को क्यों नहीं चुना? Whose strength in arms is your protection जिसकी वाहों की सकती आपका रक्षा कबच है? और तुमने Arjun को क्यों नहीं चुना? जिसकी वाहों की सकती आपकी रक्षा कबच है? Tell me, मुझे बताओ why you choose knuckle? मुझे बताओ तुमने नकुल को क्यों चुना? Rather than, either of these two, इन दोनों की ना चुनकर इन दोनों की अपक्षा तुमने नकुल को क्यों चुना? आगा देखते हैं, क्या उत्तर देते हैं? विधिष्टर रेपलाइड विधिष्टर ने उत्तर दिया ओ यक्ष, हे यक्ष, धर्म इज दा ओनली सिल्ड ओफ मैन और भीम और अजून हे यक्ष, धर्म, ओ यक्ष, धर्म इज दा ओनली सिल्ड ओफ एमन, नोट, मैन और नोट, भीम और अजून, हे यक्ष, धर्म, जो है मानप की सिल्ड है, धर्म मानप का रक्षा कबच है, और ये भीम और अजून नहीं है धर्म इस गिविन अप, यदि हम धर्म को छोड़ देते हैं, यदि धर्म को छोड़ दिया जाएगा, मैन बिल वी रियूंड, रियूंड मीस नश्ट हो जाना, आदमी नश्ट हो जाएगा, मनुस्य नश्ट हो जाएगा, कुंती एंड मादरी बर दा टू वीवस ओफ माई बाइफ, वीवस मिंस बाइफ, पतनी, जी बाइफ का बहु बचन होगा है, कुंती और मादरी मेरे पिता की दो पतनिया थी, I am alive, I am alive, a son of कुंती, कुंती का एक बेटा मैं जीवित हूँ, मैं जीवित हूँ कुंती का एक बेटा, And so, she is not completely verived, और इसलिए, बहे पूर रूप से निपूती नहीं है, पूर रूप से बिना पत्त्रों वाली नहीं है, In order that the scale of justice, नियाय के तराजू में, या नियाय के अनुसार, may be even I ask the mother son, समान बनाने के लिए, अपने पिता की दोनों पत्रियों को समान बनाने के लिए, मैंने ask that mother sons, नकुल may be alive, मैंने मादरी के वेटे, नकुल को जीवित रहने के लिए कहा, पुनर जीवित होने के लिए आपसे कहा, The yaks was most pleased with Yudhishtr's impartiality and granted that all his brothers would come back to life, The yaks was most pleased with Yudhishtr's impartiality, निस्पक्ष्थ्था, यक्ष विधिष्टर की निस्पक्ष्था से बहुत अधिक खुस हुए, यक्ष विधिष्टर की निस्पक्ष्था से बहुत अधिक खुस हुए and granted, और उन्होंने कहा की, और उनको दिया that all his brothers would come back to life है, और उन्होंने उनके सभी भाईयों को बापस जीवन दे दिया, गरांटेट दे दिया, प्रिदान कर दिया और उन्होंने उन्होंने उन्दिष्टर के सभी भाईयों को जीवन प्रिदान कर दिया, इतवाज यम, यह यम थे, the law of death, मिर्तियू के स्वामी, यह यम थे, जो कि मिर्तियू के स्वामी है, who had taken the form of the yaks, जो कि yaks के रूप में थे, form means, रूप या आकार, जो कि yaks के आकार में थे, so that, जिससे की, he might see उधिष्टरा, and test him, जिससे की वह उधिष्टरा से मिल सकें, और उनका test ले सकें, test means, परिक्षा, और उनकी परिक्षा ले चागें, he impressed yudhishtra, impressed means, गले लगा लिया, उन्होंने यudhishtra को गले लगा लिया, and blessed him, blessed means, आसीरबाद दिया, और उनको आसीरबाद दिया, then he disappeared, और तब है, disappeared हो गए, disappeared means, गायब हो गए, और तब है गायब हो गए प्रिय चात्रो फ्रेंड्स पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद इस वीडियो के question answer हम अगले भाग में वीडियो बना के डालेंगे और आप उसको भी आवस्य देखें और हमारे चैनल को सबिस्क्राइब करना प्रेंड़ाद प्रेंड़ाद